Hello guys, Mr Shine YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। गाइस आज की इस वीडियो में आपको एक काफ़ी शानदार dc motor बनाकर दिखाने वाला हूं। और गाइस ये जो dc motor है काफ़ी छोटे साइज का है और इसको मैंने जो है PVC Pipe का यूज़ करते हुए बनाया है। आप भी इसको जो है इजीली घर पे बना सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में जो हम लोग इसी को बनाने वाले हैं, तो वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट के चलिए इसको हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हमको जो है PVC Pipe की जरूरत पड़ने वाली है। यहाँ पे मेरे पास जो है 25 mm का एक छोटा सा पीस है। और गाइस अब यहाँ पे जो है इसको ऊपर और नीचे पैक करने के लिए हमको दो ढक्कन कट करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं इस प्रकार का जो है PVC Pipe के सीट का यूज़ करने वाला हूँ। इस पे जो है हम लोग कुछ इस प्रकार से रख के इसको किसी भी मार्कर से जो है इसके अंदर से एक निशान लगा लेंगे। इसी पे जो है हम लोग इसको कट कर देंगे। तो फटाफट से जो है हम लोग इस प्रकार से निशान लगा के कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो ढक्कन है इसको मैंने कट कर दिया है। अब इसके अंदर जो है बहुत ही अच्छी तरह से जो है बैठ जा रहा है। तो अभी रखते हैं इसको साइड में, आगे का जो है प्रोसेस देखते हैं हम लोग। उसके बाद गाइस हमको इस प्रकार का जो है एक Shaft ले लेना है। आप इस Shaft को बाइसिकल स्पोक में से भी जो है इजीली कट कर सकते हैं और इसकी जो लंबाई होगी आप अपने अकॉर्डिंग जितना बड़ा बना रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग इसको रखना है। उसके बाद गाइस हमको जो है इस प्रकार के कुछ कोर ब्लेड्स की जरूरत पड़ने वाली है। तो मैं यहाँ पे 5 पीस ले लिया हूँ। और आप बोलोगे जी आपको मिला कहाँ से, तो गाइस इस प्रकार के अगर आपके पास भी अगर ख़राब मोटर है तो उसमें से जो है इजीली इस प्रकार का कोर आप यहाँ से निकाल सकते हैं या फिर आप बना भी सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर से केवल 5 कोर जो है निकाल लिया है। ख़राब मोटर से निकाला है, आपको बढ़िया मोटर से नहीं निकालना है। उसके बाद गाइस इस मोटर में जो है Magnet लगा होता है, मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ इस प्रकार का। तो इस, इस Magnet को भी हमको निकाल लेना है या फिर आप यहाँ पे नियोडियम Magnet का भी यूज जो है कर सकते हैं। उसके बाद गाइस हमको जो है इस प्रकार का एक कम्यूटेटर की भी जरूरत पड़ने वाली है। इसको भी मैंने ख़राब मोटर से ही निकाला है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब चलिए फटाफट सभी चीज़ को जो है हम लोग असेंबल करते हैं। अब गाइस इसके अंदर हमको वाइंडिंग करना है। तो वाइंडिंग करने के लिए मैं यहाँ पे कॉपर वायर का जो है मार्केट से परचेज कर लिया हूँ और इसका जो नंबर है यहाँ पे मैं थर्टी एस डब्ल्यू जी का वायर परचेज किया हूँ। आप जो है thirty two, thirty four and thirty six का भी वायर जो है इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं, वो भी जो है अच्छी तरह से वर्क करेगा। तो यहाँ पे मैं थर्टी एस डब्ल्यू जी का वायर जो है इसके अंदर यूज़ करने वाला हूँ। और जो ये armature है इसमें चलिए फटाफट से अब जो है हम लोग फेरे लगाना स्टार्ट करते हैं। और प्रत्येक जो टर्न होगा सभी में हम लोग जो है बीस बीस फेरे जो है लगाने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से हम लोग लगा लेते हैं।
गाइस वाइंडिंग हो जाने के बाद अब यहाँ पे जो है इस कॉपर वायर के ऊपर इंसुलेशन लगा होता है, तो उसको इजीली रिमूव करके हमको सोल्डर की मदद से जो है इजीली इस पर सोल्डरिंग कर देना है। चलिए फटाफट से कर लेते हैं। तो फाइनली गाइस यहाँ पे जो है मैंने इसके ऊपर सोल्डरिंग कर दिया है और ये जो है सबसे छोटा armature अब तक का बन के रेडी हो गया है। इसकी साइज़ आप देख सकते हो कितना छोटा है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे फिंगर पे कुछ इस प्रकार का देखने में लग रहा है, बहुत ही छोटा है और बहुत ही लाइट वेट है। ऐसा ही आज तक किसी ने शायद ही armature बनाया हो। अब ये वर्क करेगा कि नहीं तो हम लोग लास्ट में टेस्टिंग करेंगे। तो चलिए फटाफट से अब आगे का प्रोसेस हम लोग देखते हैं। अब गाइस जो हमने ढक्कन कट किया है इस Shaft के बराबर इसके मिडिल में होल करना है। आपको ध्यान देना है कि ढक्कन में थोड़ा सा भी डिफरेंस नहीं रहना चाहिए, इसके जो है सेंटर पॉइंट में एकदम होल होना चाहिए और ऊपर और नीचे दोनों में जो है इक्वल होल होना चाहिए और दोनों का जो है एक पॉइंट होना चाहिए सेंटर पॉइंट, वहीं पे जो है हमको होल करना है। तो चलिए इसके सेंटर पॉइंट में फटाफट से मार्किंग करके होल कर लेते हैं। गाइस यहाँ पे जो है अच्छी तरह से मैंने इसके सेंटर में जो है होल कर दिया है। अब इसमें से जो एक पीस है इसको इस प्रकार से ऊपर साइड में लगा के अच्छी तरह से जो है सुपर ग्लू से इसी पे चिपका देना है। उसके बाद गाइस अब इसको हमको चलने के लिए इसके अंदर हमको Magnet लगाना पड़ेगा। तो आप इसके अंदर नियोडियम Magnet यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे डिस्प्ले पे आप देख सकते हो। बट इसका जो प्राइस है काफ़ी अधिक है, बहुत लोग परचेज नहीं कर पाएंगे। तो आपको क्या करना है, कोई सा भी ख़राब dc motor से इस प्रकार का Magnet निकाल लेना है, ये भी जो है अच्छी तरह से वर्क करेगा। अब इसको क्या करना है कि दो साइड में इस प्रकार से इसको अच्छी तरह से इसी पर चिपका देना है। तो मैं सुपर ग्लू की मदद से इसी पर चलिए इसको फटाफट चिपका लेता हूँ। अब उसके बाद जो हम लोग का armature है इसके अंदर इस प्रकार से लगा देंगे और ये अच्छी तरह से काफ़ी मस्त तरीके से इसके अंदर घूम रहा है। अब इसको यहाँ पे चलने के लिए हमको एक Brush लगाना पड़ेगा इसमें। तो Brush के लिए मैं जो है इस प्रकार का एक छोटा सा Brush जो है यूज़ करने वाला हूँ। सबसे पहले इस Brush को हम लोग क्या करने वाले हैं कि इस पर जो है इस प्रकार से हम लोग यहाँ पे चिपका देंगे कुछ इस प्रकार से सुपर ग्लू की मदद से। अब ये जो है कम्यूटेटर इस Brush के साथ अच्छी तरह से अटैच हो जाएगा और अच्छी तरह से चलेगा। तो इसको यहीं पर चिपका के उसके बाद इसको पैक करते हैं। चलिए फटाफट से। गाइस यहाँ पे जो है Brush इसके ऊपर मैंने लगा दिया है एंड इसके अंदर से मैंने दो वायर इस प्रकार से जोड़ दिया है इसको करंट देने के लिए। अब इसके बाद जो हम लोग का armature है यहाँ पे इस प्रकार से काफ़ी मस्त तरीके से बैठ जाएगा। उसके बाद जो है इसका बॉडी इसके अंदर इस armature को जो है इस प्रकार से लगा देना है। लगाने के बाद पीछे साइड से जो ढक्कन है इसको इस प्रकार से जो हमको पैक कर देना है इसके ऊपर। गाइस इसको सबसे पहले पैक करने से पहले हम लोग क्या करेंगे कि इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल या ग्रीस दे देंगे। तो हम लोग क्या करने वाले हैं कि इसके अंदर जो है ग्रीस हम लोग दे देंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा जो है ग्रीस यूज़ करूँगा इसमें।
तो फाइनली गाइस यहाँ पे जो है बन के कंप्लीट हो चुका है। अभी थोड़ा सा काम इसके अंदर बाकी है। यहाँ पे हमको दो होल करना है स्क्रू लगाने के लिए और इसको जो है ए वाला एज है इस पर हम लोग थोड़ा सा सैंड पेपर से अच्छी तरह से इसको घिस देंगे ताकि देखने में जो है बढ़िया लगे। तो चलिए फटाफट से पहले इसको हम लोग फिनिशिंग दे लेते हैं। तो फाइनली गाइस यहाँ पे बन के कंप्लीट हो चुका है। इसको मैंने इस प्रकार से अच्छी तरह से फिनिशिंग दे दिया है, देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। और गाइस यहाँ पे मैंने टेप चिपका दिया है, जो जब ये चलेगा तो पता चल जाएगा कि चल रहा है कि नहीं। अब इसको डायरेक्टली मैं जो है 3.7 वोल्ट के एक लिथियम सेल से इसको ऑपरेट करने वाला हूँ। आप जो है यहाँ पे इसको 3 वोल्ट से लेके 1 वोल्ट तक के बैटरी से यूज़ कर सकते हैं। कहने का मतलब 1 वोल्ट से लेके 3 वोल्ट तक या 4 वोल्ट तक। उससे अधिक अगर आप इसको वोल्टेज देते हैं तो ये जो है जल जाएगा, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी कम वाइंडिंग है। तो यहाँ पे जैसे ही मैं यहाँ पे आप देखना करंट इसको मैं दूंगा, यहाँ पे आप देखते हो कितना स्पीड जो है चल रहा है, बहुत ही तेज़ी से चल रहा है। अभी मैं आपको इसको ऊपर थोड़ा उठा कर दिखा दे रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे पहले मैं आपको उस बैटरी का जो है वोल्टेज चेक कर दिखा दे रहा हूँ। तो गाइस मैं यहाँ पे मल्टीमीटर में 20 वोल्ट पे सेट कर दिया हूँ उसको। एंड ये वही वायर है, देखना कोई भी फेक नहीं है। बहुत लोग कहेंगे कि भाई वीडियो बनाते समय फेक वीडियो बनाते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो हम लोग का वोल्टेज दिखा रहा है, यहाँ पे वोल्टेज जो दिखा रहा है 3.98 वोल्ट दिखा रहा है, 3.99 वोल्ट दिखा रहा है। तो इसी से जो है मैं इसको चला रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको चला कर फिर से दिखा दे रहा हूँ और इसका स्पीड जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो गाइस ये मोटर जो है काफ़ी अच्छी तरह से चला है, बट इसमें एक प्रॉब्लम आ गई है क्योंकि जो पीछे वाला जो Shaft है इसके अंदर जो कम्यूटेटर लगा है वो काफ़ी अधिक हीट हो गया है। मोटर कहीं पे भी गर्म नहीं है, बट यहाँ पे जो है Shaft है एक गर्म हो गया है। इसका मतलब इसके अंदर जो करंट है काफ़ी अधिक मिल रहा था, क्योंकि इसके अंदर हमने वाइंडिंग बहुत छोटा सा किया है। तो इसको हम लोग को 1.5 से 2 वोल्ट से ही चलाना है। मैं यहाँ पे 4 वोल्ट का जो है लिथियम बैटरी उसके अंदर यूज़ किया हूँ, जिससे कि ये चला तो ठीक है, बट इसके जो अंदर कॉयल लगा हुआ है काफ़ी अधिक जो है हीट हो गया है। एक बार मैं आपको फिर से दिखा दे रहा हूँ, कॉयल जो ठंडा हो गया है तो फिर से चलेगा, बट आपको चलाना है 1.5 से 2 वोल्ट के बैटरी से इसको। इसको जो है आप इजीली बना के कहीं भी इजीली दिखा भी सकते हैं। और जो है 100% वर्क किया है, हम लोग जो बनाए वो सक्सेस हो गया है। और गाइस ये वीडियो कोई फेक नहीं था, मैं इसको एक बार फिर से इसको जो है री ओपन करके आपको दिखा दे रहा हूँ। ये टूट जाएगा, बट मैं आपको इसको दिखा रहा हूँ कि वही कॉयल है जो भी हमने इसको बनाया है। यहाँ पर मैंने सुपर ग्लू से इसको चिपकाया है, तो इसको जो है तोड़ेंगे तो टूट ही जाएगा। तो यहाँ पे तो यहाँ पे ऐसे खुल नहीं रहा है, तो इसको मैं थोड़ा सा खोलता हूँ किसी तरीके से। तो यहाँ पे आप देखना मैं इसको डायरेक्टली काट दे रहा हूँ, बस आपको दिखाने के लिए मैं जो है इसको यहाँ पे कट कर रहा हूँ। वीडियो में कोई भी स्किप नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो हम लोग ने कॉयल यूज़ किया है वही कॉयल है। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमने इसके अंदर armature यूज़ किया था वही armature है, जो सबसे छोटा armature हमने बनाया है। एंड यहाँ पे जो है काफ़ी हीट होने के कारण जो इसका Brush है यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से मेल्ट हो गया है। तो आपको भी जो है इसको बनाना है, बट आपको एक से डेढ़ वोल्ट से बैटरी से ही चलाना है, दो वोल्ट के बैटरी से, उससे अधिक बैटरी से आपको इसको नहीं चलाना है। तो फ्रेंड ये dc motor आपको कैसा लगा? मैंने जो है इसकी टेस्टिंग भी करके आपको दिखा दिया है। बस आपको जो है दो वोल्ट से या फिर डेढ़ वोल्ट से जो इसको यूज़ करना है। काफ़ी छोटे साइज़ का है और जो हमने एक्सपेरिमेंट किया था काफ़ी हंड्रेड परसेंट जो है सक्सेसफुल हो गया है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।